गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम बात कर रहे हैं बीएससी सेकेंड ईयर के जो हमारा टॉपिक चल रहा था डबल इंटीग्रल, उसमें नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं change of order of integration. कभी-कभी कुछ समाकलनों में a to b f one x f two x f of x y d x d y, कभी-कभी समाकलन को डायरेक्ट दी गई सीमाओं के अंतर्गत समाकलन करना संभव नहीं होता। इस तरह के Integration जिनको डायरेक्टली हम दी गई सीमाओं के अंतर्गत समाकलन नहीं कर पाते, उनमें हम समाकलन की जो सीमाएँ हैं, उसका जो क्रम है, उस समाकलन के क्रम को बदलकर और समाकलन ज्ञात करते हैं। यदि हम समाकलन के क्रम को बदलें तो मान लेते हैं हमारा दिया गया वक्र ये था, x बराबर a, x बराबर b, ये हमारा समाकलन क्षेत्र था। तो दी गई सीमाओं के अनुसार जो समाकलन क्षेत्र है उसमें ये हमारा एफ वन एक्स, ये हमारा एफ टू एक्स, तो y की जो लोअर लिमिट है वो एफ वन एक्स है और y की अपर लिमिट जो है वो एफ टू एक्स है। तथा समाकलन क्षेत्र के लिए x बराबर a से लेकर x बराबर b तक हमें इस पट्टिका को मूव कराना है, अर्थात x की जो सीमाएँ हैं वो x बराबर a से x बराबर b दी गई है। कभी-कभी इस तरह के समाकलन को इस क्रम से हल करना संभव नहीं होता, तो हम इस क्रम को बदल देते हैं, अर्थात पहले y के सापेक्ष समाकलन नहीं करके पहले x के सापेक्ष समाकलन करना हो तो हम इसके लिए इस पट्टिका को x अक्ष के समांतर ले लेते हैं इस प्रकार से, और x अक्ष के समांतर पट्टिका लेने पर ये जो फलन है मान लेते हैं फाइव वन वाई और ये हमारा फाइव टू वाई है, और सी से लेकर ये डी। तो इस केस में हम इस समाकलन का क्रम बदल देते हैं और x की सीमा जो हो जाती है वो फाइव वन वाई से phi two y f of x y d y d x, और जो y की सीमाएं हैं वो कांस्टेंट हैं, यहाँ से लेकर यहाँ तक इसे मूव कराना है तो c से लेकर d। इस प्रकार से हम समाकलन का क्रम बदलकर और समाकलन करते हैं जिससे कि समाकलन जो है हमारा पूर्ण हो जाता है। ये प्रक्रिया या यह जो क्रम बदलने की प्रक्रिया है वो तभी काम में लेते हैं जबकि किसी दिए गए समाकल्य का इंटीग्रेंड का डायरेक्टली Integration करना संभव नहीं हो। जैसे कि एक उदाहरण हम लेते हैं, एक उदाहरण द्वारा समझते हैं इस प्रक्रिया को, किस प्रकार कोई दिया गया समाकलन क्रम बदलने पर आसानी से हल किया जा सकता है। इसके लिए हम एक उदाहरण लेते हैं। उदाहरण है evaluate the following integral by changing the order of integration. जो Integration दे रखा है वो है zero to infinity x to infinity e to power minus y upon y d x d y. ये जो दिया गया समाकलन है इसे हम यदि बिना क्रम बदले हल करते हैं तो इसका हल करना संभव नहीं है। तो इसके लिए हम इसको क्रम बदलते हैं। तो सॉल्यूशन दिए गए समाकलन का समाकलन दिए गए समाकल्य इंटीग्रेंड दिए गए समाकल्य का समाकलन y के सापेक्ष करना संभव नहीं है। यदि हम y के सापेक्ष इसका समाकलन करेंगे तो e की power minus y upon y means ये हो जाएगा हमारा e to power minus y into y to power minus one d y. तो यदि हम इसका समाकलन करेंगे तो समाकलन करना संभव नहीं है, क्योंकि अगर हम यहाँ पर आइलेट या प्रोडक्ट फॉर्मूला अप्लाई करते हैं Integration के लिए तो इसका समाकलन जो है वो संभव नहीं हो पाएगा। अतः समाकलन का क्रम बदलते हैं। समाकलन का क्रम बदलने के लिए सबसे पहले हम दी गई सीमाओं से से समाकलन क्षेत्र का निर्धारण करते हैं। अब समाकलन क्षेत्र का निर्धारण किस प्रकार करेंगे, इसके लिए हम पहले जो सीमाएँ दे रखी है हमें x बराबर ज़ीरो से x बराबर इन्फिनिटी तथा y बराबर ज़ीरो से y बराबर x। तो हम पहले इसका ग्राफ बना लेते हैं। Y बराबर x मतलब ये रेखा। अब यह रेखा इस क्वाड्रेंट को दो भागों में बांट रही है, तो हमें कौन सा क्षेत्र दिया गया है उसका निर्धारण भी कर लेते हैं। दी गई सीमाओं से हमें यह ज्ञात हो जाएगा कि कौन सा वाला क्षेत्र हमें लेना है। तो x बराबर जीरो पर, x बराबर जीरो से x बराबर इन्फिनिटी, तो x बराबर जीरो से x बराबर इन्फिनिटी जो वाला है, अगर मैं ये पट्टिका लेता हूँ तो यहाँ पर x का मान शून्य से लेकर यहाँ पर इन्फाइनाइट हो जाएगा, और जो y की सीमाएँ हैं वो y बराबर लोअर लिमिट है y बराबर x और अपर लिमिट है y बराबर इन्फिनिटी। Y बराबर x से y बराबर इन्फिनिटी था तो y बराबर x इस रेखा पर होगा और y बराबर इन्फिनिटी हमारा ऊपर होगा। तो दिया गया क्षेत्र जो है हमें वो ये वाला क्षेत्र है, अर्थात ये क्षेत्र जो है वो समाकलन क्षेत्र है। अब हम इस समाकलन क्षेत्र का क्रम बदलते हैं। समाकलन का क्रम बदलने पर जो सीमाएँ होंगी बदलने के लिए हम एक्स अक्ष के समांतर पट्टिका लेते हैं। जब हम इस पट्टिका को, ये जो स्ट्रिप है इसको हम एक्स एक्सिस के पैरेलल ले लेते हैं तो अब हमारी सीमाएँ बदल जाएगी और Integration का क्रम भी बदल जाएगा। तो सीमाएँ जो हैं x बराबर जीरो से x बराबर y, क्योंकि इस पट, जो स्ट्रिप है इसका लोअर पॉइंट y axis पर है और y axis पर x बराबर जीरो होता है, और जो अपर पॉइंट है इस स्ट्रिप का वो ऑन the line है y equals to x पर, तो x equal to y, तथा y की जो लिमिट है वो इस स्ट्रिप को हमें y के लिए यहाँ से लेकर ऊपर तक लेना है, अर्थात तो यहाँ पर y बराबर जीरो से लेकर y बराबर इन्फिनिटी, तो y बराबर जीरो से y बराबर इन्फिनिटी। तो ये हमारी नई सीमाएँ हो गई। अब जो समाकलन है i बराबर integration zero to infinity x to infinity e to power minus y upon y d x d y, ये दिया गया समाकलन था जो कि अब हमारा कन्वर्ट हो चुका है zero to infinity and the lower limit of x is zero to y e to power minus y upon y d y d x. अब हमने इस जो दिया गया समाकलन था उसका क्रम बदल दिया है, लिमिट बदलकर। अब इस क्रम को बदलकर हम इसको समाकलन करते हैं और देखते हैं समाकलन करने का जो क्रम बदला है हमने उससे समाकलन बड़ी आसानी से ज्ञात किया जा सकता है। पहले हम x के सापेक्ष समाकलन करेंगे तो ये हो जाएगा zero to infinity e to power minus y upon y और इसका समाकलन x zero to y d y, zero to infinity e to power minus y upon y और अपर लिमिट रखने पर y आ जाएगा डी वाई, वाई से y cancel, it is zero to infinity e to power minus y d y, और जो कि बड़ा आसान हो गया है अब इसका समाकलन हो गया है और जो आई था it is e to power minus y upon minus one zero to infinity minus e to power minus infinity plus e to power zero और that is zero plus one it is equal to one. तो किसी भी समाकलन का क्रम बदलने पर वह समाकलन जो आसानी से हल नहीं किया जा सकता था या जिसका समाकलन करना संभव नहीं था और हमने उसका समाकलन कर दिया है, अर्थात किसी भी समाकलन जो कि क्रम बदलने पर आसानी से हल किया जा सकता है उन समाकलनों को क्रम बदलकर हम समाकलन कर लेते हैं। कुछ और उदाहरणों को हम एक्सप्लेन अगले वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए thank you.